हे दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं पंद्रह हजार के रेंज में पांच बेस्ट फोन के बारे में, जिसमें बेस्ट क्लास कैमरा, साथ में किलर परफॉर्मेंस और बिग बैटरी लाइफ के साथ देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों, अगर आप पंद्रह हजार के नीचे के रेंज में एक बेस्ट फोन को बाई करना चाहते हो तो ट्रस्ट मी ये पांच स्मार्टफोन आपके लिए सबसे परफेक्ट फोन साबित होंगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारे लिस्ट में नंबर फाइव वाले स्मार्टफोन, जिसका नाम है Samsung Galaxy M twenty one. Smartphone की स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे सिक्स पॉइंट फोर इंच की फुल एच डी प्लस का सुपर एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है, साथ में गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। वहीं कैमरे सेटअप की बात करें जो कि इसके बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है और यहाँ पे 48 प्लस एट प्लस फाइव के सेटअप देखने को मिल जाएगा, जबकि सेल्फी के लिए यहाँ पे 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा सेटअप दिया गया है। साथ ही स्मार्टफोन के पिछले हिस्से पे फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा Samsung Galaxy M twenty one Samsung का Exynos nine six double one chipset पे काम करता है, साथ में छह हजार एम एच की बिग बैटरी और 15 वाट की फास्ट चार्जिंग के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। वहीं अगर प्राइस की बात करें जो कि इस फोन की स्टार्टिंग प्राइस चौदह हजार रुपए से स्टार्ट होती है और इस प्राइस में फोर जीबी रैम और सिक्सटी फोर जीबी के स्टोरेज ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आप पंद्रह हजार के रेंज में एक नॉन चाइनीज फोन को लेना चाहते हो तो गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन आपके लिए बेस्ट ऑप्शन साबित होंगे। अब बात करते हैं हमारे लिस्ट में नंबर फोर वाले स्मार्टफोन जो कि रियलमी की तरफ से है और इसका नाम है रियलमी सिक्स आई। स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे 6.5 इंच की फुल एच डी प्लस का आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, साथ में गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन दिया गया है। इसके साथ ही इसकी डिस्प्ले 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है, जो कि इस फोन के लिए एक प्लस पॉइंट देखने को मिल जाता है। वहीं कैमरे सेटअप की बात करें जो कि इसके बैक में चार कैमरे सेटअप देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे 48 प्लस एट प्लस टू प्लस टू के सेटअप दिया गया है, जबकि सेल्फी के लिए यहाँ पे 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। इसके अलावा Realme six i MediaTek Helio G ninety T chipset पे काम करता है और ये चिपसेट हाई ग्राफिक्स गेमिंग में भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस करता है। साथ ही इस फोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का इस्तेमाल किया गया है, जबकि पावर बैकअप के लिए इस फोन में तैंतालीस सौ एम एच की बैटरी और 30 वाट की फास्ट चार्जिंग के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। वहीं इसकी प्राइस भी काफी ज्यादा इंप्रेसिव है। इसकी स्टार्टिंग प्राइस तेरह हजार रुपए से स्टार्ट होती है और इस प्राइस में फोर जीबी और सिक्सटी फोर जीबी के स्टोरेज ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आप तेरह हजार के रेंज में एक बेस्ट फोन को बाई करना चाहते हो तो रियलमी सिक्स आई आपके लिए काफी बेस्ट ऑप्शन साबित होंगे। अब बात करते हैं हमारे लिस्ट में नंबर थ्री वाले स्मार्टफोन जो कि रेडमी की तरफ से है और इसका नाम है Redmi Note nine Pro। Smartphone की स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे 6.67 इंच की फुल एच डी प्लस का आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, साथ में गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी दिया गया है। वहीं कैमरे सेटअप की बात करें जो कि इसके बैक में चार कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। यहाँ पे 48 plus eight plus five plus two के सेटअप दिया गया है, जबकि सेल्फी के लिए यहाँ पे 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। इसके अलावा प्रोसेसिंग की बात करें जो कि इस फोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 720G पे काम करता है, जो कि परफॉर्मेंस और बैटरी एफिशिएंसी के मामले में काफी परफेक्ट साबित होता है। साथ ही इस फोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा पावर बैकअप की बात करें तो यहाँ पे 5020 एमएच की बिग बैटरी देखने को मिल जाती है, साथ में 18 वाट के फास्ट चार्जिंग के ऑप्शन दिया गया है। जबकि प्राइस की बात करें जो कि इस फोन की स्टार्टिंग प्राइस चौदह हजार रुपए से स्टार्ट होती है और इस प्राइस में फोर जीबी और सिक्सटी फोर जीबी के स्टोरेज ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आपका बजट चौदह हजार के आसपास है तो आप Redmi Note 9 Pro के लिए भी जा सकते हो। अब बात करते हैं हमारे लिस्ट में नंबर टू वाले स्मार्टफोन जो कि Realme की तरफ से है और इसका नाम है Realme 6। स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे 6.5 इंच की फुल एच डी प्लस का आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। साथ ही इसके डिस्प्ले में गोरिल्ला ग्लास 3 और 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट का इस्तेमाल किया गया है। वहीं कैमरे सेटअप की बात करें जो कि इस फोन के बैक में चार कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है और यहाँ पे 64 plus eight plus two plus two के सेटअप दिया गया है। जबकि सेल्फी के लिए इस फोन में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। और अगर आप ध्यान दें तो अब तक के सारे फोन से इसका कैमरा सेटअप काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। इसके अलावा Realme 6i MediaTek Helio G90T पे काम करता है और आपको पता है कि ये चिपसेट गेमिंग के मामले में काफी पावरफुल साबित होता है। साथ ही इस फोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा पावर बैकअप की बात करें जो कि इस फोन में तैंतालीस सौ एम एच की बैटरी और 30 वाट की फास्ट चार्जिंग के ऑप्शन दिया गया है। इसके अलावा अगर प्राइस की बात करें तो इसकी स्टार्टिंग प्राइस चौदह हजार रुपए से स्टार्ट होती है और इस प्राइस में फोर जीबी रैम और सिक्सटी फोर जीबी के स्टोरेज ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों Realme 6 कैमरा से लेके परफॉर्मेंस और डिस्प्ले परफॉर्मेंस के मामले में काफी अच्छा स्मार्टफोन साबित होता है। तो अगर आप चाहें तो Realme 6 के लिए भी जा सकते हो। अब बात करते हैं हमारे लिस्ट में नंबर वन वाले स्मार्टफोन जो कि पोको की तरफ से है और इसका नाम है पोको M2 Pro। Smartphone की स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे 6.67 इंच की फुल एच डी प्लस का आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। साथ ही इसकी डिस्प्ले गोरिल्ला ग्लास 5 और 60 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। वहीं कैमरा सेटअप की बात करें जो कि इस फोन के बैक में चार कैमरा सेटअप दिया गया है और यहाँ पे 48 plus eight plus five plus two के सेटअप देखने को मिल जाता है। जबकि सेल्फी के लिए इस फोन में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा सेटअप दिया गया है। इसके अलावा Poco M2 Pro Qualcomm Snapdragon 720G chipset पे काम करता है और जो कि ये चिपसेट गेमिंग परफॉर्मेंस और बैटरी एफिशिएंसी के मामले में काफी अच्छा साबित होता है। साथ ही इस फोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा पावर बैकअप की बात करें जो कि इस फोन में 5000 एमएच की बिग बैटरी और 33 वाट की फास्ट चार्जिंग के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इसके साथ ही अगर प्राइस की बात करें जो कि इस फोन की स्टार्टिंग प्राइस चौदह हजार रुपए से स्टार्ट होती है और इस प्राइस में फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी के स्टोरेज ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे Realme 6 और Poco M2 Pro दोनों ही स्मार्टफोन अपने आप में काफी अच्छे स्मार्टफोन साबित होते हैं और दोनों ही स्मार्टफोन एक दूसरे को काफी ज्यादा टक्कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे मेरे हिसाब से Poco M2 Pro number one smartphone साबित होता है। दोस्तों दिखाए गए सारे स्मार्टफोन के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप वहां से भी चेकआउट कर सकते हो। इसके अलावा वीडियो अच्छी लगी तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.